Hello dear students, आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए एक गुड न्यूज़ लेके आई हूँ। और मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर यह है कि देश के छः नए मेडिकल कॉलेज के शुरू होने का ऐलान किया गया। इनमें से 600 सीट पर स्टूडेंट को एडमिशन मिलेगा अब। और देश के चिकित्सक नियामक संस्थान एनएमसी यानी नेशनल मेडिकल कमीशन ने छः ने छः मेडिकल कॉलेज को एलओपी दे दी है। और इसके बाद देश के mbbs को सीटों बढ़ाकर एक लाख से एक लाख से पार पहुंच गई है और नए खुलने जा रहे हैं छः सरकारी मेडिकल कॉलेज, दो असम और चार आंध्र प्रदेश के हैं। इसके अलावा असम के असम के कोक कोकराझार और नौगांव मेडिकल कॉलेज को भी अनुमति दी गई है और दोनों में सौ सौ सीटें हैं। और आंध्र प्रदेश के विजयनगरम, नांदयाल, राजमहेंद्रवरम और वह मछलीपट्टनम को भी लेटर ऑफ परमिशन जारी हुआ है। या हल्की एनएमसी के वेबसाइट पर छः सौ चौवन मेडिकल कॉलेज दिखाए जा गए हैं और ये mbbs की 99,763 सीटें बताई जा गई हैं। और टाइम्स now के वेबसाइट खबर के मुताबिक एलन कोचिंग काउंसलिंग एक्सपर्ट पर, पर परिजीत मिश्रा ने कहा है कि मध्य प्रदेश का सतना और असम का नालबाड़ी मेडिकल कॉलेज कभी भी शुरू हो सकता है। सतना मेडिकल कॉलेज के mbbs के पाठ्यक्रम की डेढ़ सौ सीटें निर्धारित है और नीट यूजी के 2023 की परीक्षा को पहले लेटर ऑफ परमिशन जारी होने की उम्मीद है। ठीक है, तो ये बच्चे उनके लिए, ये न्यूज़ उनके लिए है जो अपने तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ है कि उनकी सीटें बढ़ चुकी है। तो बच्चे अपनी तैयारी अच्छे से जारी रखें और उनको भी छः ये छः सौ सीटें और जो जो सीट्स और बढ़े हैं उसमें उनको एडमिशन मिल सकता है। ठीक है, और नीट 2022 की काउंसलिंग में 645 मेडिकल कॉलेज की 97,293 mbbs सीटों का दाखिला दिया गया था। इनमें से करीब 325 सरकारी और 320 डीम्ड व प्राइवेट मेडिकल कॉलेज थे। नीट 2023 के अभ्यर्थियों के लिए देश के देश में एक लाख से ज़्यादा मेडिकल सीटें उपलब्ध रहेंगी। ठीक है, ये थी आ, हमारे स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ थी। ठीक है, फिर मैं मिलूंगी आपको ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।